Welcome to ABC Campus. आज हम Companies Act 2017 में Section 233 की रिक्वायरमेंट है कि copy of financial statement to be forwarded to the registrar, इसको डिस्कस करेंगे। अच्छा, ये ध्यान में रखना है कि एक तो जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाई जाती हैं तो वो एजीएम से 21 डेज पहले मेंबर्स को भेजनी होती हैं और लिस्टेड कंपनीज registrar, एसईसीपी और सिक्योरिटीज़ एक्सचेंज को भी भेजती हैं। लेकिन ये वाली जो रिक्वायरमेंट है ये एजीएम के बाद की है, ये उस रिक्वायरमेंट से एक्स्ट्रा है। तो रिक्वायरमेंट ये है कि after the audited financial statements have been laid before the company at the AGM and duly adopted. Duly adopted का मतलब है कि जो मेंबर्स थे उन्होंने उसको एक्सेप्ट कर लिया और एक किस्म का जनरल मीटिंग ने उनको अप्रूव कर दिया कि हाँ ये हमारी तरफ से भी हम इन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने जो ये रिपोर्ट जमा करवाई है हम इसके साथ एग्री कर रहे हैं, इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं। तो इसका मतलब होता है कि उन्होंने प्रॉपरली उसको अडॉप्ट कर लिया। A copy of such financial statement together with reports and documents. अच्छा, रिपोर्ट्स एंड डॉक्यूमेंट से क्या मुराद है? ऑडिटर रिपोर्ट, डायरेक्टर रिपोर्ट और लिस्टेड कंपनी हो तो चेयरमैन की review report. Duly sign, sign कौन करता है? Chief executive and director, listed company हो तो सीएफओ भी। Shall be filed by the company with the registrar. Registrar को कंपनी ने जमा करवानी होगी जब वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स ड्यूली अडॉप्ट हो गई हैं, यानी मेंबर्स ने उनको एक्सेप्ट कर लिया। इसके लिए जो टाइम लिमिट है वो डिफरेंट है। लिस्टेड कंपनी के लिए जो टाइम लिमिट है वो है थर्टी डेज़ की और जो अदर कंपनीज हैं उनके लिए टाइम लिमिट है फिफ्टीन डेज़ की, कि जब एजीएम होगी, मीटिंग होगी, मीटिंग की डेट से आपने देखना है कि लिस्टेड कंपनी हो तो थर्टी डेज़ के अंदर और बाकी कंपनीज हो तो फिफ्टीन डेज़ के अंदर जमा करवाना है। लॉ ने यहाँ पे लिस्टेड कंपनी को थोड़ा सा ज़्यादा टाइम इसलिए अलाउ किया है क्योंकि लिस्टेड कंपनीज में जो मिनट्स वगैरह का रिकॉर्ड है, दूसरी चीज़ों के रिकॉर्ड वगैरह, उसमें ज़्यादा टाइम की रिक्वायरमेंट होती है क्योंकि मीटिंग के अंदर ज़्यादा लोग आए होते हैं। जो बाकी कंपनीज होती हैं क्योंकि उनमें मेंबर्स की तादाद ज़्यादा नहीं होती तो उसमें मीटिंग से रिलेटेड रिकॉर्ड वगैरह को मेंटेन करने में ज़्यादा टाइम की ज़रूरत नहीं होती। अगर मेंबर्स फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को अडॉप्ट नहीं करते, यानी मेंबर्स को, आ, को कोई एतराज़ है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर या किसी और वजह से अभी तक वो उस पर कह लें कि बहस कर रहे हैं और अभी वो किसी कंक्लूजन पे नहीं पहुंचे कि अडॉप्ट करें या ना करें, तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा? If the general meeting before which the financial statement is laid वो अडॉप्ट नहीं करते, यानी उन्होंने कहा जी हमें तो ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो दी गई हैं हम इनसे एग्री नहीं करते, हम इनको एक्सेप्ट नहीं कर रहे, या वो कंसिडरेशन को डेफर कर देते हैं, वो कहते हैं कि जी अभी इस पर हम अपना फाइनल फैसला नहीं कर रहे, इस पर अभी हम मजीद देखेंगे और फिर फैसला करेंगे।
या फिर मीटिंग ही एडजॉर्न हो जाती है कि मीटिंग अभी मुलतवी हो गई है और टाइम जो है ना वो गुजरता जा रहा है, क्योंकि बाज़ औक़ात मीटिंग में फ़ैसले नहीं हो पा रहे होते, बहस मुबाहिसा चल रहा होता है, तो डिले हो जाती है, एडजॉर्न हो जाती है मीटिंग। तो statement of that fact and of the reasons therefore, कि एक तो फैक्ट का मतलब क्या है कि हम ये बताएंगे कि भाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को मेंबर्स ने अडॉप्ट नहीं किया, क्यों नहीं किया, जो मेंबर्स ने एतराज़ात लगाए हैं वो बता दें, अगर उन्होंने कंसिडरेशन डेफर किया तो क्यों किया, वो रीजंस जो दी होंगी वो बता दें। Shall be annexed to the financial statement, उन्हें भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के साथ अटैच किया जाएगा और registrar के पास फाइल करवानी होगी। यानी मेंबर्स ने अगर अडॉप्ट नहीं भी की तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स registrar के पास फाइल करवानी है, बल्कि अब जो है ये रीज़न भी साथ उन अटैच करके बतानी है कि जी इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को मेंबर्स ने अडॉप्ट नहीं किया और क्यों नहीं किया, रीजंस भी साथ अटैच होंगी। एक्सेप्शन है, यानी ये जो रिक्वायरमेंट है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को registrar के पास फाइल करने की, इस पे एक एक्सेप्शन है कि ऐसी कंपनी पर अप्लाई नहीं होगी जो प्राइवेट कंपनी हो, having paid up capital not exceeding rupees 10 million और such higher amount as may be notified by the commission, कि अगर अ, ऐसी कंपनी है जिनका जो कैपिटल है वो 10 मिलियन से ज़्यादा नहीं है और वो प्राइवेट कंपनी है तो उनको ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जमा करवाने की ज़रूरत नहीं होगी, ये उनके लिए एक्सेप्शन है। That's all for today, have a good day.